आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप लोग कैसे ड्रॉइब कर सकते हो ताज महल को और यह एक डिटेल स्टेप बाइस्ट टूटिरोल रहने वाला है तो अपनी कॉपी पैंसिल लेकर रेडी हो जाए मिरसाथ ड्रॉइब करने के लिए इस ड्रॉइंग को ऄने के लिए आपको एक पैंसिल और एक स्केल की जुट पढ़ेगी जो की बहुत जरूरी है इस ड्रॉइंग को ड्रॉइक करने के लिए एंड एजरेजर की जुरस पढ़ सकते हैं बीच उ-ubी-च में ए reappearस करने के लिए तो यह कामन सी चीज है जिनके में जब्ष परने monetary ह क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है तो पेशेंस के साथ ड्रॉ करेंगे ओके गाइस तो शुरू करते हैं ड्रॉइंग एंड मैं बता दुए यहां पर मैं एफोर साइस की स्केच्च बुक कर रहा हूं जो हमारी नॉर्मल सी रेगुलर टेक्स बुक होती है उस हाइट आप 4 cm तक रख सकते हो ठीक इतना ही हमें मैजर करते हो एक पॉइंट मार्क करना है 10 cm की डिस्टेंस वे उपर की दरफ जो हमारा ताजमल का टॉप हो जाएगा ओके तो इतना मैजर करने के बाद हम उपर वाले जो पॉक्स है उसको कनेक कर लेते हैं एंड इन केस को एक परफेक्ट जो है वो मैजर मेंट मिल जाएंगे तो उपर वाले लाइन को कनेक कर देते हैं बढ़ते हम लोग आगी की दरफ तो इतना ड्रॉक करने के बाद अब हम लोग इसको तीन इकल पोर्षन में इसमतर तीन इकल सेक्शन में डिवाइट करने वाले हैं कुछ इस तरह से जैसे मैं भी यहां पर ड्रॉक कर रहा हूं तो बीच वाला पोर्षन जो बॉक्स है वो थोड़ा सा बढ़ा रखेगा बा अब हम लोग उपर की तरफ बढ़ते हैं उपर वाला जो हमारा टॉम है उसको ड्रॉक करेंगे तो सबसे पहले मैं आप एक सेंटर लाइन ड्रॉक कर रहा हूं बहुत ही लाइट लाइन है तक कि हम बाद में इसको एरेस कर लें आज सानी से ओक तो ऊपर वाले पॉइंट से हजे हम लोग थोड़ा सा हलका सा नीचे मार्क कर लेंगे जिसे हमें जो पिलर है वह अँपर की तरफ निकला है वो मिल जाएगा और अब हम लोग को कैसे ड्रॉ करेंगे वो राउंड सी अब करेंगे आपने साइड में दो एंगल ले लाइन ड्रॉक कर रहा हुं जैसे अब थए तो जैसे आप लोग वीडियो में देखर हूँ अपको jogni डॉक करना है ठीक है अब आप लोग इसको:「 ہो डॉक करेंगे तो इस तरह से अगर आप डॉक करते हो तो आपको ऐजी हो जाता है थोड़ा सो minion करना जो ये रॉकशी शेप है और अगर आप directly draw करोगे तो हो सकता है आपका एक हिस्सा थोड़ा ज्यादा इधर से round हो जाए या फिर स्टेट हो जाए यह चांसिस हो जाते हैं पर अगर आप ऐसे draw करोगे तो आपको एक perfect round सी shape और एक perfect two मिल जाएगा तो अब यहाँ पर हम लोग इस उपर वाले portion को भी draw कर लेते हैं कुछ इस तरह से okay तो side में आप draw करेंगे जो हमारा side वाली building है उसको भी draw करेंगे and यहाँ पर मैं again इस part को दो part में divide कर रहा हूँ और जो right वाला part आपको थोड़ा सा बड़ा रखिएगा and अब उपर वाले हम okay तो एक चीज़ बताना भूल गया है मैं यहाँ पर हम लोग side में इस corner की तरफ जो है इसे थोड़ा सा angle में draw करेंगे जिसे हमें एक perspective में view मिल जाए I mean perspective से मेरा मतलब है हमें ऐसा लगना चाहिए कि यह थोड़ा से दूर है थोड़ा से curve में है जिसे हमें एक perfect view मिल जाएगा okay तो अब बढ़ते हैं हम लोग side वाले जो हमारे pillar है जो tom है उसको draw करते हैं ठीक है जैसे मैंने पहले उपर वाला draw किया था सेम वही method को follow करते हैं मैं यहाँ पर भी draw कर रहा हूँ कुछ इस तरह से अब हम लोग side वाले pillars को draw कर लेते हैं जो छोटे-छोटे pillars है उनको भी draw कर लेते हैं तो यह detail वाला portion है और इसको मैं थोड़ी देर में अभी draw करूंगा बढ़ते हैं हम लोग main जो हमारा part है जो windows है अब उनको draw करेंगे windows एंडोर्स जो भी है यहाँ पर उन्हें draw करेंगे तो I don't know यह window है या फिर यह अलग से building का उपर वाला portion है तो पहले यहाँ पर मैं एक rectangle box draw कर लो हूँ है simple सा उपर की तरफ और नीचे की तरफ and जो अब हम आरा जो राइट वाला portion है उसमें हमें थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखना है कि हम straight line ना draw करें हलका सा जो हमने उपर angled में line draw करी है उसको ही measure करते वे draw करें and जितनी भी हम lines को draw कर रहे है वह हमारी जो left वाला जो box है उससे measure करते वे हम draw करें उसी की straight line में draw करें और जैसा आप आप देख रहे हो सेम जैसे आप पो draw करते रहना है यहाँ अपर अब जो हमारा box है जो हमने draw के थे इनके अंदर हमें एक triangle सा shape में draw करना है और बाद में हम इसको अच्छे से पूरी round shape में draw कर देंगे तो पहले भी मैं rough में यहाँ पे draw कर रहा हूं triangle ठीक है इतना होने के बाद हम लोग left side भी ऐसे ही करेंगे पूरा हम लोग left side को भी इसी तरह से draw कर देंगे जैसे हमने right side draw किया था okay तो इतना हो जाने के बाद अब हम लोग बढ़ते हैं हमारा जो main door है उसको draw करेंगे तो सबसे पहले मैं यह पे जो उपर वाली line है उसको अच्छे से draw कर लेंगे और वहीं से हम measure करते वए door को draw करेंगे तो आप बहुत सी lines हमें draw करनी है और जितनी भी lines आपको मैं दिखा रहा हूँ आप वैसे draw करिए और यह थोटा से detail वाला portion है तो यहाँ पर ध्यान रखके जो भी मैं lines को draw कर रहा हूँ वह आपको देखते रहें अगर आपको वीडियो में कहीं पर भी problem हो रही है तो आप pause क करिए और फिर draw करिए और मैं आपको एक और चीज़ करूँगा आप इस वीडियो के साथ में draw करिए तो वैं आपको ज्यादा अच्छे समाझ आएगा ज्यादा अच्छा आप इस वीडियो को use कर पाओगे तो आप इसको हम लोग डिवाइट कर लेते हैं जो box हमने draw किया था दोर के लिए उसको divide कर लेते हैं पीच में से यहाप एक और मैं छोटी सी window I don't know window है यह door है जो भी है इसको मैं draw कर लेता हूं अब नीचे की तरफ हम वैसे draw कर लेंगे जैसे हमने उपर भी draw किया था ठीक ह तो यह हमारा हो गया है हमारा जो main जो ताज महल का जो front है वो हो गया है अब side में हम लोग थोड़ी सी और details में draw कर देते हैं जो pillars हमने रह गए थे वो draw कर देते हैं और फिर बढ़ते हम लोग जो हमारी मिनार है चार मिनार है उनकी तरफ बढ़ते हैं वो कैसे draw करूँगा अ तो उसके लिए हम ले अपनी जो lines है उसको थोड़ा extend कर देंगे अब यहां पर बहुत से लोग पूछेंगे कि हमें कितने distance पे draw करनी है तो जितना आपका half है इस पूरे ताज महल का जो हमने अभी तक जो front पॉर्शन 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 वाले जो portion है वो कैसे measure करेंगे हम लोग सबसे top से measure करेंगे जो हमारा top का जो point है वहां से measure करते हुए मैं उसकी पूरी height चार मिनार की है जो side वाली दो दूनों है उनकी height को measure कर लूँगा and आप मैं आप एक center line draw करूँगा जिसे हमें state जो है वो मिनार मिल जाए ठीक है तो य हो सकता है आपके जो मिनार है वो थोड़ी सी टेड़ी हो सकती है या फिर सही proper ना draw हो तो इस तरह से अगर आप draw करोगे तो आपको एक proper जो है वो मिल जाएगी मिनार चीक है तो यहां पर आप मैं उपर की तरफ मार्क कर ले रहा हूं and फिर उतने ही distance पर अब मैं नीचे से जो है एंगल में light draw करोगा जैसे आपको देख रहा हो उस तरह से दोने तरह हम लोग ऐसी तरह से ड्रॉक कर लेंगे जो बाकी जो चोटी वाली मिनार है चोटी एक्चुली वो इस लिए दिख रही है क्योंकि वो इचे की तरह है इसलिए वह हमें चोटी नजर आ रही है और इन रियल लाइफ अगर आप देखो गे तो चार मिनार जो है वो सब एक्वल बराबरी होंगी ठीक है जैसे मैंने पहले यहां पर साइड वाली ड्रॉक करी थी उसी टेक्निक को फॉलो करते वह मैं यहां पर भी ड्रॉक कर ले र अब चार मिनार का जो हम उपर वाला पोर्शन है वो कैसे ड्रॉक कर सकते हैं यहां पर थोड़ा सा मैं इरेस करूंगा इसको और यहां दोनों साइड में ऐसी करने वाला हूं फिर हम लोग इसको जो एंगल वाला जो मतलब उपर का टॉंब है वो छोटा सा टॉंब है वो ड्रॉक करेंगे सबसे पहले मैं इसको यहां पर नीचे से तोड़ा सा मार्क कर ला रहा है एक बॉक्स टाइप की शेप में फिर मैं अगें ट्रेंगल शेप ड्रॉक करूंगा जिसको मैं बाद में राउंड शेप में ड्रॉक कर दूँगा ठीक है उस तरह से हम लोग हमें जो इस पिलर का जो वो है क्या कहते हैं इसे टॉम वो मिल जाएगा ठीक है दोन तरफ हमें सेम इसी तरह से ड्रॉक करना है और बाकी जो नीचे वाले जो शेक्शन्स इस मिनार में पिलर में मिनार बोड़ेंगे इस मिनार के जो शेक्शन्स डिवाइड हो है वो भी हम आज़र कर लेंगे और फिर उसको उतने साइस पर हम लोग ड्रॉक करेंगे सबी मिनार को हमें इसी तरह से ड्रॉक करना है तो यहाँ पर मैं टाइमलेस्ट में दिखाता हूँ आपको कैसे मैं ड्रॉक किया था यह सब कर दिंब कर दो हूँ तो इतना हो जाने के बाद आप हम लोग बढ़ते हैं नीचे वाले पॉर्शन की दरफ आप नीचे कैसे ड्रॉ कर सकते हो जिसे हमें एक और अच्छा इसमें वियू मिल जाए और थोड़ा और हमारा जो महल है ताज महल है वो अट्रैक्टिव लगे तो यहां पर पहले मैं एक जो नीचे हमारा आगेस लेक या पॉर्ण टाइप का जो नीचे पानी वाला शेक्षन है उसको मैं यहां पर मैजर कर ले रहा हूँ जो हमारा डॉर है उसके सेंटर उससे ठीक नीचे की तरफ दो पॉइंट मार्क करके एंगल में लाइन ड्रॉक कर रहा हूं जैसे हमापे और फिर उसको हम लोग connect कर लेंगे आपस में कुछ इस तरह से तो यह lines आप लोग जब draw करो तो बहुत ही light draw करो यहां पर मैंने दिखाने के लिए आपको थोड़ा सा यहां dark draw की है सेम इसी तरह से हम दूसरे side भी ऐसी draw कर लेंगे यह lines draw करने का reason हमारा क्या है वो मैं अभी बताऊंगा आपको अब इसी तरह से कोड़ line draw करनी है इन दोनों lines के बीच में कुछ इस तरह से जैसे हाँ पर मैं दिखा रहा हूँ ठीक है दोनों तरह इसी तरह से draw करेंगे और अब हम लोग इन जो दो हमने lines draw करी है इनके बीच में हमें trees draw करने वो कैसे draw करेंगे हम लोग पहले आपे boxes draw करेंगे simple से और जितना हम लोग जो corner वाला जो point है जहाँ पे end point है वहाँ से start करेंगे ठीक है वहाँ पे हम लोग थोड़ा चोटे-चोटे boxes draw करेंगे जैसे जैसे हम लोग आगी तरफ बढ़ते रहेंगे हम अपनी boxes जो height है जो बीच में जो length है वो increase करते रहेंगे जैसे आप आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है उसी तरह से increase करते रहेंगे यह चीज करते हुए दोन तरफ हमें सेम इसी तरह से draw करना है तो यह draw करने का reason हमारा यह है हमें एक perspective में view मिल जाएगा perspective means जो चीजे दूर होती है वो छोटी दिखती है और जो चीजे पास होती है वो हमें बड़ी दिखती है तो इस तरह से मैं यह आप पेड़ ड्रॉक करूँगा और अगर आप direct इसे draw करोगे तो हो सकता है आप लोग सही से draw ना करपाऊ और confused हो जाओगे तो इस तरह से अगर आप ड्रॉक करोगे तो definitely आपको एक अच्छा perspective में view मिलेगा ओके तो इसी तरह से मैं आप यह दोन तरफ ड्रॉक कर ले रहा हूं ओके गाइस तो इतना हो जाने के बाद हमने हमारी drawing को almost complete कर लिया है and अब यहां पर हमें इसमें थोड़े changes करना है means यहां पर जैसे मैं देख रहा हूं यहां पर चार्विनर की जो angle है वो थोड़ा तरह टेड़ा हो रखा है तो उसको हम सीधा करेंगे straight करेंगे and यहां पर जो यह trees है यह भी थोड़े इस direction में left की direction में जुके वे नज़र आ रहे हैं इन्हें भी हम लोग सीधा draw करेंगे तो अब basically हमने करना क्या है यहां पर हमें जो जितनी में हमारे mistakes हैं उनको fix करना है और जो भी इसमें mistakes लग रही है उनने हम fix करेंगे okay guys अगर आपने यहां तक की वीडियो देख लिए तो मुझे लगता है आपको यह वीडियो में थोड़ी सी value नज़र आ रही होगी और आपको लग रहा हो कि आपको और भी वीडियो चाहिए इस channel से और अगर आपको ऐसा लग रहा है तो प्लीज चैनल को subscribe जरूर करिएगा मैं इसे type की और भी interesting drawing वीडियो टुटोरियल इस channel पर upload करता रहता हूँ तो प्लीज इस channel को support करिए और अगर आपको ऐसी detailed drawing वीडियो और चाहिए तो चैनल को subscribe करके notification bell on कर लीजेगा और अगर आपक लाइक करना and comment करके जरूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी मेरा समझाने का तरीका आपको कैसे लगा और अगर आपको कुछ और मतलब इस तरीके में changes चाहते हो या फिर आपको मेरे को कुछ feedback देना है तो आप वो भी comment में बता सकते हो कि मैं और क्या improve करूँ अपनी tutorial qualities को improve करने के लिए and one more thing अगर आपको इस वीडियो को इस वीडियो से बहुत ज़्यादा help मिलिए तो आप thanks वाला option को use करके मुझे कुछ एक amount में इस वीडियो को support कर सकते हो और अगर आप thanks वाला option नहीं कर सकते हो तो it's okay आप भी इस चैनल को subscribe करके भी support कर सकते हो इस वीडियो क इस चैनल को और बढ़ते हम लोग आगे की ड्रॉइंग की दरफ ओके गाईस तो काफी चीज़े मैंने आपर चेंज करी हैं जैसे कि यहाँ पर मैंने जो हमारा पिलर था उसको हमने स्टेट कर दिया है और जो हमारे ट्रीज है उनको भी हमने सीधा कर दिया है अब यहाँ पर आप चेंजिस खुदी देख सकते हो कि हमारी ड्रॉइंग हो कितनी इंटरस्टिंग और कितनी अच्छी लग रही है पहले से और जो भी चीज़े हमने फिक्स करी है उसकी वज़से हमारा बहुत सार चेंजिस आ गया है इसमें और जो भी चीज़े हमारी यह शेडिंग के लिए मैं बता दूँ यहाँ पर जो हमारी लाइट है वो राइट साइड से पढ़ रही है विच मींज उसका मतलब हमें जो लेफ्ट वाला जितना भी हमारी ड्रॉइंग में पोर्शन है उसको शेड करना है और वो शेड आप कैसे करोगे वो मैं आपका भी द शेड करना है उसको डाक कर देना है अच्छे से और यह वाइट जो पूरा ताज मेल है वो वाइट है तो यहाँ पर शेडिंग जो है वो हल्की सी लाइट होने वाली है ठीक है शेडिंग वाला पार्ट मैं आपको दिखा रहा हूं यह पार्ट में ज्यादा कुछ एक्स्प एवालेबल है और जैसे यहाँ पर मैं शेड़ कर रहा हूं सेम आप इसी षेड़ कर सकते हो कहीं पी अगर लग रहा है कि मिरको यहां पर दिख्कत हो लुए तो आप वीडियो को पॉसो करो ऊब्जर्ब करो वीडियो के अच्हे से देखो ड्राइंग के अच्छे से देखो और फिर आप अपने ड्राइंग को उसके अक्वार्डिंग शेट कर सकते हो कि अक्वार्डिंग कर सकते हो अक्वार्डिंग कर सकते हो कि अक्वार्डिंग कर सकते हो कि अक्वार्डिंग कर सकते हो झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल आ कि अाल तो फाइनली हमने ड्राइंग कंप्लेट कर दिया है मुझे उमीद है कि आप लोगों ने काफे अच्छे से इसको शेड किया होगा जो मैंने चीज बताये थी हैं पर हमने लेफ्ट साइड में शेडिंग करी है जिससे हमारी राइट साइड में हमारी हाइलाइट समय मिल गई है जिसकी वाइसे हमारी ड्राइंग जो है वो बहुती जादर रियलिस्टिक लगने लगी है और अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके कॉमेंट करके जरूर बताईएगा मैं मिलता हम फिर आपको किसी और वीडियो में किसी और इंटरस्टिंग ड्रॉइंग वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर एंड कीप ड्रॉइंग